Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हो आप लोग? आ गए? <laughs> आ गए भाई हैं? <laughs> चलिए शुरू करते हैं आज के खेल को। आज हम लोग अपने खेल में सेरीकल्चर के बहुत छोटे छोटे से क्वेश्चन जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं उनको हम लोग चेक करने वाले हैं। जल्दी जल्दी से अपने क्वेश्चंस को देखेंगे और आंसर देना शुरू कर देंगे। आज अपनी छठी क्लास है और सेरीकल्चर को हम लोग यहीं पर बहुत अच्छे से रोज करने वाले हैं। आज कोई रिवीजन क्लास नहीं रखी है, रिवीजन क्लास हम आगे दो तीन दिन चार दिन बात कर लेंगे दोस्त, लेकिन अभी ना मैं बहुत कस के लगा है कि मैं सारे सब्जेक्ट को टॉपिक वाइज पहले निपटा दूं, रिवीजन तो हम फिर तुम्हें लास्ट में दे ही देंगे। चलिए शुरू करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है। गुड इवनिंग बच्चा, <clears throat> सोनाली, शौमेन, प्रियंका, मधुरिमा, दिशा, ओकाइस, राहुल, कैसे हैं सभी लोग? बढ़िया ना? <laughs> चलिए शुरू करते हैं दोस्त। इसमें आज हम लोग सेरीकल्चर में कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देखने वाले हैं। दूसरा, इसमें हम लोग बहुत सारे सब्जेक्ट को कवर करेंगे, crop physiology, forestry, engineering, fisheries, apiculture, sericulture, lac culture. तो apiculture तो हो चुका है, ठीक है, सेरीकल्चर भी है। और लास्ट में तुमको एक क्वेश्चन ऑफ द डे देंगे दोस्त। उस क्वेश्चन ऑफ द डे जो है वो हमारा मेनली है किससे, apiculture से ही है। बस आपको टिक करके बताना है इसका आंसर क्या होगा। और हाँ, लास्ट क्लास में बहुत सारे बच्चों के कमेंट आए, बहुत अच्छा लगा, तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया जिन जिन बच्चों ने किए। आप हमें जैसी आपको क्लास लगती है ना, इसके बाद आप हमें कमेंट करके बताया करो कि हमको क्लास कैसी लगी है, ठीक है। जल्दी से शुरू करते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल वाली बटन है ना, उसको दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे हमें फॉलो कर लीजिए। ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, कमेंट बॉक्स में भी लिंक है। ऐप को डाउनलोड करना इसलिए क्योंकि जो बच्चे हमसे बात करना चाहते हैं, आज हमने सक्सेस मंत्रा जो है यूट्यूब वाले बच्चों के लिए शुरू कर दिया है। कोड लगाना है फ्री और इनरोल होके आ जाना है। उसमें क्या करेंगे, बस आपसे बातें, जो आपको डाउट हो वो आप डाउट हमसे लाइव पूछ सकते हैं, ठीक है। तो जल्दी से जाओ, ऐप डाउनलोड कर लेना यार, सब्सक्राइब कर देना है चैनल को। अपना स्कोर जो है आप सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है कि कितना हमारा स्कोर हुआ है आज के क्वेश्चंस का। चलिए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस को। सबसे पहला और सबसे मुख्य प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे आ चुका है। What is the process of degumming? Degumming का प्रोसेस क्या होता है जल्दी से बताएंगे। Boiling of silk cocoon, use of the chemical agent, sun drying of the cocoon, या फिर all of the above. What will be the right right answer? Good, <laughs> यही चाहिए यार रोज, बहुत अच्छे। टेक्निकल जी कह रहे हैं सर इफको मेंस में निगेटिव मार्किंग है या नहीं, प्लीज बता दीजिए। बच्चा नहीं है, कह रहा हूं ना, ना प्री में है ना मेंस में है, ठीक है।
विश्वास नहीं करते एक बार में, कहते सर चार बार बताइए तभी मानेंगे। बहुत अच्छे, अर्जुन, रितु, मधुरिमा, सपना, दिशा, गुड, आयुषी। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर विल बी हमारा ए, यानी कि दोस्त इसको हम लोग क्या बोलेंगे? बॉइलिंग ऑफ सिल्क कोकून, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? डीगमिंग बोलते हैं। अच्छा हम तुम्हें दिखाते हैं डीगमिंग। दोस्त जैसे ही आप डीगमिंग करोगे ना, ये बॉयल होने के बाद इसमें जो गम है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हो, प्रोटीन का नाम है सेरिसिन, ये निकल जाती है। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या नाम देते हैं? डीगमिंग नाम देते हैं। इसमें degumming is the process of removing the sericin और the gum from the silk yarn. दोस्त याद रख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा इसको हम लोग, इसके बाद जो इंप्रूव करता है स्किन को, कलर को, हैंड और टेक्सचर, इसका सब कुछ क्या इंप्रूव कर देता है। What is the process of silk gain weight, जल्दी से बताएंगे। इसके बाद हमको बताना है दोस्त आपको जल्दी से कि हमारा जो सिल्क की एक बंडल होता है, ठीक है ना, उसका वजन कितना होता है। जल्दी से पहले तो ये कर लो, इसका क्वेश्चन दे दो, फिर हम पूछेंगे क्वेश्चन और, ठीक है। जैसे जूट का आप पढ़ते हो तो जूट का आपका कितना 180, कॉटन का आप पढ़ते हो कितना होता है 170, ठीक है ना। ऐसे ही आपको एक बंडल जो होता है दोस्त किसका, सिल्क का, वो कितने केजी का होता है जल्दी से बताएंगे। अच्छा दो होते हैं, एक इंडियन होता है और एक इंटरनेशनल होता है। कभी आपसे क्वेश्चन भी पूछा जा सका है, जा सकता है, जल्दी से बताइए। अब तो इंडिया नहीं लिखेंगे दोस्त, क्या लिखना है हमको? <laughs> कह रहे सर भारत लिख दीजिए। ये यार सही बात है। अगर हम लोग बात करते हैं तो एक भारत के लिए बताना है, India, that is not India, that is Bharat, B H A R A T H, ठीक है, भारत लिखेंगे। और इधर एक इंटरनेशनल बता दीजिए, ठीक है, दोनों बता देना है। कह रहे सर 60 किलो 50 किलो, बहुत सही दोस्त, भारत में 50 किलो और यहां कर लेना इंटरनेशनल 60 किलो, ठीक है ना। दोनों का बेल का वजन अलग अलग होगा, बहुत अच्छे से कायदे से याद कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इंडिया 50 और वर्ल्ड 60, ठीक है, एक बेल का वजन, बहुत सही। अच्छा ये जो है क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बी, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? प्रोसेस ऑफ वेटिंग, इसको वेटिंग कहते हैं, जिसमें हम लोग सिल्क जो ग्रेन है इसको वेट करते हैं, ठीक है। आंसर विल बी बी। आगे आ जाएं, गुड। रानी सिंह गुड इवनिंग बच्चा, जल्दी से अगले प्रश्न का उत्तर देंगे। व्हाट इज रीलिंग टेक्नोलॉजी? ये रीलिंग टेक्नोलॉजी क्या होती है जल्दी से बताओ। रीलिंग टेक्नोलॉजी दोस्त आज हमारा टारगेट है कि आज हमें 100 लाइव करने हैं और तुम कैसे करवाओगे हमें पता नहीं है, लेकिन आपको करवाना है, ठीक है। शेयर करो, लाइक करो, जो भी करना है कर दो, ठीक है। बहुत बढ़िया सत्य प्रकाश जी बहुत अच्छे, मोहित, मधुरिमा, रानी, हंसा, भूमिका, रिंकू जी बहुत अच्छे, सभी का जवाब सही है। और आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हमारा हो जाएगा, कह रहे हैं सर जी हमको लग रहा है कि हम जो है बी लगा दें, कुछ बच्चे सी लगाने के चक्कर में। दोस्त अगर हम लोग रीलिंग टेक्नोलॉजी की बात करोगे तो चरखा है ना, ये भी रीलिंग करता है, ठीक है। कॉटेज बेसिन है, ये भी रीलिंग करती है। और मल्टी इंड रीलिंग टेक्नोलॉजी तो बहुत फेमस है, जो इंडस्ट्रीज में यूज की जाती है। कहां यूज की जाती है? इंडस्ट्रीज में यूज की जाती है। आंसर विल बी हमारा क्या दोस्त, D will be the right answer. क्या हो जाएगा? डी हमारा सही जवाब होगा। ठीक है, क्या जवाब होगा? सही। सर रीलिंग को एक बार बता दीजिए। चलिए एक बार हम आपको बताते हैं। ठीक है, हर्षित गुप्ता जी जो लिखे हैं कुछ बहुत अच्छा कह रहे हैं, सर एक क्वेश्चन देखा था मेट्रो का, उसमें आइसो हेट रिप्रेजेंट, तो ये थोड़ा सा इसी क्लास में बता दीजिएगा बच्चा। अब हम जो है नहीं अब इसको देखेंगे क्योंकि अब ये जो है आप पूछिएगा कहां पर आइसो हाइट, हाय राम हाय राम, क्या दोस्त बारिश वाला है, पहली बात। दूसरा अब जो है <laughs> मेट्रोलॉजी का पोर्शन अपने कृष्णा सर संभालते हैं। ठीक है, एक बात। दूसरा चलो हम एक बार आपको दिखाते हैं। देखो सर ये क्या है, ये रीलिंग प्रोसेस है। इसमें करते क्या हैं, आपने कभी अपनी रील देखी है क्या? सर हाँ रील देखी है। रील में धागे के अंदर तुम कभी ऐसे करके छोड़ देना, उसके अंदर देखना बहुत सारे छोटे छोटे से और भी धागे हैं, देखा क्या? अरे रील का मतलब धागा होता है ना दोस्त, आपने कभी सिलाई नहीं करवाए हैं क्या? है कमीज चमीज नहीं सिलवाए हैं क्या दोस्त? वही ना जो वो हमारी थी ना, उसी को हम लोग क्या करते हैं एक साथ मिला के एक धागा बना रहे होते हैं। कभी आप सुई में धागा डाल रहे होते हैं तो आपका पड़ता नहीं, तो आप दांत मुंह में लगा के थोड़ा सा क्या लगा के फिर इसके बाद उसे डाल रहे होते हैं धीरे से, तो दोस्त क्या करता है उसमें अंदर चला जाता है। क्यों? क्योंकि आप उसे एक साइज कर रहे होते हैं, ऐसे ही करते हैं। बस ये हमारी क्या बहुत सारी छोटी छोटी सी है और ये हमारा एक धागा है, इसी को हम लोग मल्टीपल जो है क्या है थ्रेड को निकाल के एक धागा बनाना ही प्रोसेस जो है उसे हम लोग क्या नाम देते हैं, इसको हम लोग नाम देते हैं रीलिंग। क्या बोलते हैं? That is known as reeling. ठीक है, silk reeling is the process where many cocoons webs are reeled together to form a single thread. एक सिंगल थ्रेड को बनाना ही, and the cocoon are placed in the boiling water before reeling. इसको बॉइलिंग वाटर में रखते हैं, क्यों दोस्त? क्योंकि हमें उसका क्या करना होता है दोस्त, हमें जो है उसकी डिगमिंग करनी होती है। ठीक है, आई होप आप सभी लोग समझ गए होंगे। अगले प्रश्न पर आते हैं और अगला प्रश्न है हमारा, बताइए which is the major activity in the sericulture. कौन सी मेजर एक्टिविटी है? आपको यहां पर बहुत अच्छा ज्ञान देने वाले हैं, जल्दी से बताइए। Cultivation of food plant for the silk worm, या फिर रेयरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म, या फिर प्रोडक्शन ऑफ सिल्क, या फिर प्रोडक्शन ऑफ मलबरी। हाँ, चरखा लग रहा नहीं, चरखा है। <laughs> एक बच्चा कह रहा अमेजिंग एक्सप्लेनेशन। अच्छा दोस्त ऐसे तो समझोगे ना आप लोग, क्या करें, छोटी छोटी चीजों को ऐसे बताना पड़ता है कभी कभी <laughs> अपनी भाषा में, तब जाके समझ में आता है। बिल्कुल सही है सभी का जवाब, बच्चे ए आंसर ज्यादा दे रहे हैं, देने वाले तो बहुत लोग हैं। Cultivation of food plant for the silk worm. अरे एक बात बताओ, वही है, चारा नहीं है, हम भैंस पाल लिए हैं, आंसर क्या हो जाएगा? आंसर बिल्कुल क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऋषभ जी बहुत सही आंसर दे रहे हो आप, ठीक है, आंसर ए हो जाएगा, cultivation of food plant for the silk worm. अच्छा एक बात बताते हैं दोस्त, अगर हम लोग नॉर्मली किसकी बात करते हैं, मलबरी की बात करते हैं तो थोड़ी सी जल्दी से जानकारी सुन लीजिएगा, दो मिनट में मलबरी कल्टीवेशन आपको सिखा देंगे। मलबरी कल्टीवेशन की बात करते हो तो इकोलॉजिकल रिक्वायरमेंट इसके लिए जो होती है वो हमारी होती है, इसको पहले बोलते हैं क्या, मोरस अल्बा बोलते हैं, फैमिली इसकी मोरिएसी है और इसी को हम लोग मोरी कल्चर बोलते हैं जब हम लोग क्या मलबरी कल्टीवेशन को सीखते हैं। अगर हम लोग इसकी आइडियल रिक्वायरमेंट की बात करें तो दोस्त इसको चौबीस से अट्ठाईस डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए और रिलेटिव ह्यूमिडिटी लगभग पैंसठ से अस्सी चाहिए, ठीक है। अगर सनशाइन ड्यूरेशन की बात करो पांच से बारह घंटे पर डे और रेनफॉल की बात करो छह सौ से पच्चीस सौ तक ये बढ़िया से होता है। इरिगेशन इसको 50 M M once in ten days आप चाहिए, दस दिन में इसे 50 एम एम का आप इरिगेशन दे सकते हैं और हमारे आइडियल रहता है ये क्या मलबरी कल्टीवेशन के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what is the young age silkworm. Young age silkworm को हम क्या बोलते हैं? प्यूपा, एडल्ट, स्पिनिंग वॉर्म या फिर चौकी? जल्दी से जवाब देंगे। हाँ जल्दी से। अरे वाह, thank you बच्चा। यस राय जी कह रहे हैं सर आप बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं, thank you. अरे बहुत यार दिल से thank you यार, तुमने अगर ऐसी तारीफ की है ना, ऐसी तारीफें ना हम चाहते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में भी थोड़ी छहती रहें, हम थोड़ा चाहते हैं ऐसा। बहुत बढ़िया। पलक, उदिशा, ऋषभ, आकाश, बहुत बढ़िया। प्रज्ञा, राजेश, हाँ सही जवाब है। आरजू, हाँ ये बच्चा रोज कमेंट करता है, बहुत अच्छा लगता है। सपना जी बहुत अच्छा, सभी का जवाब सही है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा चौकी। D will be the right answer. क्या हो जाएगा दोस्त? चौकी। क्योंकि सर ये चौकी नाम क्या होता है? इस चौकी बताएं क्या होती है? हमारे घर में चौकी होती है जिसपे हम लोग बैठते हैं, ऐसी होती है। बस दोस्त रियरिंग के लिए जो हमारी यंग वॉर्म सिल्क वॉर्म है, इसको जहां रखते हुए हमारी चौकी होती है, ठीक है। इंक्यूबेशन से हैचिंग तक की थोड़ी सी प्रोसेस समझोगे, चौकी ऑटोमेटिक समझ आ जाएगी बाबू, देखना अभी। अगर हम लोग बात करते हैं किसकी, अगर हम बात करते हैं नॉर्मली जो हमारे incubation of egg and hatching, तो हमारा जैसे एग सीड्स जो है स्प्रेड आउट कर देते हैं सिंगल लेयर में, तो उसे चौकी ट्रे बोलते हैं, जिसमें क्या है हमारे अब जो हम रखने वाले हैं एग को, ठीक है। करने के बाद टेम्परेचर हमारा लगभग पच्चीस डिग्री पूछा जाता है और ह्यूमिडिटी अस्सी डिग्री मेंटेन कर दीजिए। इससे आपका पैराफिन पेपर है तो और अच्छा है, क्योंकि दोस्त यहां पर आपका क्या होगा, इवोपरेशन लॉस जो हमारा होता है ना, हाँ इवोपरेशन लॉस, क्योंकि वहां सरफेस से पानी उड़ेगा ना। और वेट फॉर्म जो है पेड़ को यूज कर सकते हैं, क्यों दोस्त, थोड़ी सी नमी बनाए रखने के लिए। अगर नमी नहीं रखोगे तो पत्तियां सूख जाएंगी और मलबरी कल्टीवेशन जो आपने करके रखा था दोस्त, वो जो आपका पत्तियां सूख गई तो ये खा नहीं पाएंगी, और खा नहीं पाएंगी तो ये मर जाएंगी, ठीक है। दूसरी बात, When the egg come to head pigment, जैसे एग में पिगमेंटेशन स्टेज आती है अड़तालीस घंटे बिफोर द हैचिंग, तो आप देखोगे यहां पर जो है हमें क्या करना पड़ता है, थोड़ी सी डार्क कंडीशन रखनी पड़ती है। उस डार्क कंडीशन रखने से यूनिफॉर्म हैचिंग देखने को मिलती है, किसमें, चौकी जो रेयरिंग है उसमें, ठीक है। और इसमें हम लोग करने की इसी प्रक्रिया को रैप आउट कर देते हैं, थोड़ा अंधेरा प्रदान कर देते हैं, इसी को हम लोग टर्म देते हैं क्या, ब्लैक बॉक्सिंग। तो कभी कभी पूछा जाएगा ब्लैक बॉक्सिंग क्या है, तो दोस्त उसको ना अंधेरा देना, कब, बस जैसे ही वो हैच आउट करने वाला उससे अड़तालीस घंटे पहले, ठीक है, उसे अंधेरे में कर दीजिए दोस्त, ठीक है। अगर हम बात करते हैं on the expected day of hatching egg are exposed, उसे एकदम से सामने जैसे ही खोलोगे ना दोस्त, तुरंत या एक साथ हो क्या यूनिफॉर्म एक हैचिंग देखने को मिलेगी। अर्ली मॉर्निंग में खोल दीजिए, जिससे यूनिफॉर्म हैचिंग देखने को मिलेगी और ये हमारी डेवलपमेंट करेगी किसको, एम्ब्रियो को।
और अगर हम लोग बात करते हैं 90 से 95% जो है हैच कर जाते हैं 2 से 3 घंटे में एक साथ। ये हमारी बहुत इंपॉर्टेंट होती है जब हम लोग रेयरिंग करते हैं। और हाँ, prevent the drying of the leaves, leaves की ड्राइंग ना हो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग वहां पर ह्यूमिडिटी को मेंटेन कर देते हैं ताकि क्या है रेयरिंग बेड है ना जो दोस्त वो थोड़ा सा कैसा रहे, हमेशा थोड़ा सा नमी महसूस करता रहे। बेड फॉर्म को यूज कर लेते हैं, पैड्स को यूज कर लेते हैं, पैराफिन पेपर को यूज कर लेते हैं ताकि वहां पर थोड़ी सी नमी क्या बनी रहे, अदरवाइज पत्तियां सूख जाएंगी। ठीक है, यंग एज जो सिल्क वर्म है जिसको चौकी रेयरिंग बोलते हो, इस ट्रे की जो लंबाई है ये पूछी जा सकती है 120, 90, 105, ठीक है, ये होती है। और 20 जो है डिजीज फ्री लेंग्स, जिसको डीएफएलएस लिखते हैं, इसका मतलब होता है डिजीज फ्री लेंग्स, आराम से आप करा सकते हो। Broods and and reared up to the second stage, दूसरे स्टेज तक आप इसे पाल सकते हो। चलिए अगले क्वेश्चन में आ जाइए। अगला क्वेश्चन है, बताओ बच्चा, dash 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 and dash dash dash, <laughs> इनमें you and मी भर दीजिएगा, ठीक है। Are the two main product producer of silk, बताइए कौन कौन है। बहुत बहुत thank you बच्चा। हाँ, जो बच्चे लाइक नहीं किए हैं, बहुत thank you आरजू बच्चा, ठीक है। हाँ मधुरिमा, सभी लोग बहुत तारीफ कर रहे हैं यार, इतनी तारीफ कहीं ऐसा ना हो आज हमें नजर लग जाए, <laughs> कहीं हमको आज नजर ना लग जाए। बहुत अच्छे बच्चा, ऋषभ, आकांक्षा, रानी, आकाश, भूमिका, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, सभी का जवाब बहुत अच्छा। कह रहे सर क्या ही सोचना, इंडिया होगा और दूसरा चाइना होगा। चाइना ही तो सिल्क का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर था, इसीलिए दोस्त उसको ना उसने एक रूट डेवलप किया था जिसको सिल्क रूट बोलते थे। पूरे दुनिया को एक माला में पिरो देना वो चाहता था, जिससे हम अपने प्रोडक्शन को करने वाले उत्पादन को पूरे विश्व में घुमा सके और इकोनॉमी में नंबर एक बन सके। इसलिए उसकी एक अवधारणा जो सिल्क रूट थी वो थी, उसी को मॉडिफाइड करके अब जो अपनी पूरी की पूरी एक माला बना रहा है, एक रोड मैप बना रहा है पूरे विश्व में कि यूरोप तक घूम के आओगे, अफ्रीका तक चले जाओगे, भारत को भी एक साथ जोड़ने का प्रयास किया, इसलिए ताकि हम बहुत अच्छे से क्या कर सके, अपने सिल्क रूट से पूरे दुनिया में व्यापार कर सके। ये चाइना की अवधारणा रही है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, जल्दी से आते हैं, आंसर क्या हो जाएगा, C will be the right answer. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, the silk spin cocoon after, जल्दी से बताओ, the silk worm spin cocoon after. बहुत बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं कि इसकी कौन सी मॉल्टिंग होती है जब आपका क्या कोकून बनता है, फोर्थ, थर्ड, इधर ए या बी या सेकंड, जल्दी से बताइए भाई।
हाँ, सर सर सर।
अरे क्या,
एक क्वेश्चन है, वो मेरा नहीं है, स्टूडेंट्स का है।
हाँ हाँ
आपकी मुस्कुराहट का राज क्या है? मतलब इतनी अच्छी मुस्कुराहट।
मतलब मैं अभी ये बात जानना चाहूंगा कि ये मुस्कुराहट राज क्या, देखो मैं डिस्टर्ब कर दूंगा आपको, बच्चे भी डिस्टर्ब हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बताओ राज बता दो आज भाई।
बहुत से बच्चे भैया कई बार पूछ के Sudhanshu Sir इतना स्माइल जो है दिन भर करते रहते हैं, उसका राज क्या है बताओ भाई।
देखो एक बात है, बच्चों के सामने जब भी आते हैं, ठीक है, वैसे मैं थोड़ा बैठ जाता हूँ, थोड़ा सा भले मेरा मुंह लटक जाए, इनके सामने आने के बाद में थोड़ा सा पॉजिटिव, बहुत अच्छे से पॉजिटिव वाइब्स इन लोगों के पास जाएं, इसलिए ऐसा करते हैं, पहली बात।
हाँ। नहीं नहीं पता है हमने एलाइड के बाबा बोलते हैं, एलाइड बाबा, एलाइड बाबा, एलाइड बाबा, आप लोग बोल सकते हो एलाइड बाबा, ठीक है।
दूसरा, ये ये सर चुगली करने आए थे आप।
हाँ बिल्कुल, एलाइड बाबा इनका नाम है, आप बोल सकते हो कि एलाइड वाले सर जी बोल, बाबा मतलब सर जी बोल सकते हो, ठीक है। बोलो, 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 बोलो। लाइक कर दो भाई, लाइक कर दो।
अरे प्रभु, चलिए पता नहीं कहां से निकलते। आज सैटरडे है ना, तो आज सैटरडे को क्या करते हैं हम लोग अपनी बताते हैं, मतलब आज मैं आपको ऐसे शेयर करता हूं, सैटरडे और संडे को अपनी क्लासेस बहुत कम होती है, तो कंटेंट बनाते हैं, ठीक है। तो आपके लिए क्वेश्चन बना रहे होते हैं जब भी कुछ भी कर रहे होते हैं, तो आज के दिन मस्ती ज्यादा छाई रहती है, ठीक है। तो आज ना बहुत ज्यादा सब लोग अपने मूड में हैं इधर उधर घूमने का, तो आज प्लान बना रहे हैं कहीं घूमने चलते हैं, हमने कहा हम नहीं जा पाएंगे, क्वेश्चन बनाना है, तो वही अभी ना हमको बार बार मनाया जा रहा है, दिल की बात बताते हैं तुम्हें, ठीक है। चलिए आ जाइए विजय, बहुत बहुत बिल्कुल <laughs> जल्दी से मिलवाते हैं। <laughs> बहुत बहुत thank you बच्चा, लव you all, आप सभी को बहुत बहुत, ठीक है। आंसर इसका जल्दी से बताइए क्या था दोस्त, इसका आंसर था हमारा क्या, देखो इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, नहीं आप लोग नहीं बोलोगे पीयूष, <laughs> यस आकाश, तुम लोग ये सब नहीं बोलोगे, ठीक है ना, <laughs> आकाश बाबा ठीक है, <laughs> लाइट बाबा ठीक नहीं है। चलिए आंसर हो जाएगा फोर्थ मॉल्ट। चलिए हम पहले बताते हैं आपको, A will be the right answer. जब भी आपकी मोल्टिंग होती है, जो आपकी सेकेंड मोल्ट है third instar larva, third moulting है फोर स्टार लार्वा, फोर्थ मोल्ट है फाइव स्टार लार्वा बनता है। एक चीज समझना बच्चा, इसमें मोल्टिंग जो है बहुत प्रोसेस बढ़िया होती है, that mean they are exchanging, अपनी वो स्टेज को चेंज कर रहा होता है। इसको बहुत अच्छे से समझने के लिए ऐसे समझिए, जब वो मोल्ट करता है ना तो अपनी फीडिंग को वो थोड़ा सा क्या करता है, रोक लेता है। अगर उस टाइम फीडिंग अच्छी नहीं है तो आप क्या करिएगा, उसे डिस्टर्ब भी मत करिएगा। जैसे बहुत लोग क्या करते हैं, जब वो मोल्ट कर रहा होता है, अगर वही है ना छेड़छाड़ कर देंगे तो दोस्त ये मोल्टिंग अच्छी नहीं कर पाता है, तो दिक्कत होता है। At the time of moulting care should be taken, not disturb the worm, उसे डिस्टर्ब नहीं करिएगा। दूसरा, correct detection of the molt and stopping the resuming feed, वो फीड खाना कम कर देगा, and very important for the uniform growth of the silkworm, ये बहुत जरूरी भी होता है। During molt rearing bed should be kept thin, उसे आराम से थिन कर दीजिए, उसे मोल्ट कर लेने दीजिए, लाइम अप्लाई कर दीजिए, सो that वहां पर थोड़ा सा क्या है प्रॉपर एरिएशन हो सके। आप ये समझिए वहां की जो आपकी कंडीशन है उसको बेहतर बना दिया जाता है थोड़ी देर के लिए। लेट एज जैसे ही आपका सिल्क वॉर्म रेयरिंग का देखने को मिलता है, यहां पर थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ इंस्टार लार्वा बनते हैं और मोल्टिंग उससे एक की पहली वाली हो रही होगी, ठीक है, इसको याद कर लेंगे। Larvae are consider for the late Edge worm and they are reared on the bamboo tray, उस पर हम लोग इसे ग्रो कर लेते हैं। देखा भी होगा न्यूज़पेपर को बहुत लोग स्प्रेड कर लेते हैं इसीलिए, ताकि वो वहाँ पर आराम से इसकी मोल्टिंग हो जाए, ठीक है। Spread over the tray, absorb the excess moisture in the leaf and the faecal pellet, इसके मॉइस्चर को क्या है एब्जॉर्ब करने के लिए यूज कर लेते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। त्रिपुरारी प्रजापति जी, प्रीति यादव जी, राहुल, बहुत अच्छे, सभी का जवाब एकदम सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नीतीश जोन, अरे वाह, <laughs> पीयूष, चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Silk is product from dash salivary gland, पहले तो ये। दूसरा, which which is found on dash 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 of the silk worm, जल्दी से आंसर देंगे। ये बहुत सिंपल आंसर है लेकिन सभी को देना है, ठीक है। यस राय जी, अभी इसकी कोई पीडीएफ हमने भी सोची नहीं है, लेकिन मेरा देने का बहुत मन है। हम सोच रहे हैं एक बार और हो जाए, इसके बाद हम आपको पीडीएफ इसकी प्रोवाइड करा देंगे। अपने जो ये ऐप है ना, इसी पे आपको यहाँ पर एक कम्युनिटी का ऑप्शन आता है, वहाँ पर हम लोग इंटरेक्ट कर सकते हैं आपसे, वहाँ पर ही हम प्रोवाइड करा देंगे। ये क्वेश्चन ना दोस्त, ये गारंटी देते हैं ना, आप कहीं पर भी जाना, ये क्वेश्चन तुम्हें कोई नहीं कराएगा। ये क्वेश्चन की कभी, और इसके डिस्कशन तो क्या ही देगा यार। मतलब मैंने ना सोचा है apiculture, sericulture, लैक कल्चर तो पहले आपका ऐसा बेहतरीन दिखा देंगे आपको, इसके बाद हम फिशरीज में आपके सामने आएँगे। फिशरीज जब आपको लगेगा ना दोस्त क्या मजा आया है, ठीक है सर, <clears throat> बिल्कुल आ, <laughs> ठीक है। अच्छा, अपने वहाँ पर आए होंगे उस पर, हाँ तभी बताया ना आज वो फ्री हैं तो अपने चैनल पे तभी लाइव आए होंगे। चलिए आंसर सभी का सही है दोस्त, क्या आंसर हो जाएगा? D will be the right answer. पहली बात तो दोस्त सीधी बात है कि हेड में पाया जाएगा सिल्क वॉर्म का, जो इसकी सिक्रीशन वाली पाई जाएगी, सिल्क इसमें पाई जाएगी। तो बच्चे ए लगा रहे हैं तो पहले सोच लो कि आपकी हेड में होती है। दूसरा, इसमें जो सिल्क इज प्रोड्यूस फ्रॉम दो सिलेवरी ग्लैंड होती है, बच्चा कितनी होती है? दो ग्लैंड होती है। हमने मुँह नहीं पूछा था जो आप एक लगाए, इसीलिए हमने इस क्वेश्चन को रखा था। इसकी जो ग्लैंड होती है वो कितनी होती है? <laughs> दो होती हैं, दो सिलेवरी ग्लैंड होती है, ठीक है। चलिए ऋषभ, शहीन बहुत अच्छे, आकांक्षा, आकाश, रितु, सभी का जवाब सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला प्रश्न है the main protein present in the silk filament. चलो ये तो बता ही दोगे, क्या ही दिक्कत है, ये तो हम फिर दोबारा बन गया हमसे। <laughs> ये तो वही है खैरा डिजीज वाला। बताओ भाई, बहुत बढ़िया। आयुषी, सत्यप्रकाश, करण, बहुत बढ़िया। सपना, आकाश, नेहा, प्रियंका, वैभव, बहुत अच्छे, सभी का जवाब सही है। और आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी, यानी कि दोनों सही होंगे, ठीक है। चलिए दोस्त, आपको कमेंट बॉक्स में बताना जरूर है आपको ये लेक्चर कैसे लग रहे हैं, तो हम कंटिन्यू बिल्कुल आपको इसी तर्ज पे देते रहेंगे रोज क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन का आंसर कौन बच्चा दे सकता है? Distribution pattern of the saliva, saliva का डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न कैसा होता है बाय द सिल्क वॉर्म, ठीक है। Figure Z, figure S, figure आठ, फिगर तीन। हाँ बहुत बढ़िया। हाँ त्रिलोचन जी बहुत बढ़िया। हंसा, करण, ऋषभ, राहुल, रिंकू कुमारी जी, हाँ यश, बहुत अच्छे, सभी का जवाब सही है। आकाश, हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल बिल्कुल, क्या बिल्कुल बहुत बढ़िया बच्चा। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हमारा बहुत सिंपल था, हमने इसको बताया भी था, बहुत सारे बच्चे ए और बी में फंस गए फिर भी, और मैंने बोला था इसको कि सी आंसर करना है आपको, फिगर आठ। सर ये क्या है? आपने कभी मंजा देखा क्या? कह रहे सर पतंग ही नहीं उड़ाई, उड़ाना चाहिए था, बचपन आपने कहाँ निकाल दिया है? <laughs> जवानी तो वैसे भी इसमें निकल रही है, बचपन कहाँ निकाल दिया। चलिए अब तो कम से कम सुधारिए, ठीक है। ऐसे करके करते थे हम लोग, याद है, ऐसे ऐसे करके। ये दोस्त क्या था, आठ बनाते थे आप, आठ बनाते थे, याद है, आप आठ बनाते थे। इसी प्रकार से आप जो सिल्क वॉर्म के ऊपर, कोकून के ऊपर सिल्क चढ़ा होता है, ये भी आठ के आकार का होता है, सो डैट ये क्या हो सके, आराम से पूरे में क्या कवर हो सके, अदरवाइज ये फिर छितर जाता, इधर उधर हो जाता, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आठ, ठीक है। चलिए पेबराइन डिजीज बताओ भाई, पेबराइन डिजीज। हाँ लल्लन टॉप क्लास है, बहुत बढ़िया किया जी। <laughs> कॉल मी पीके, अभी रुको तो पीके बोलते हैं। आकाश त्रिवेदी जी बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आंसर सभी का सही है। कह रहे सर क्या प्रोटोजोआ लगा देंगे, तो तुम लगा दी हो तो मान लेंगे, तुम्हारी बात हम काटते वैसे भी नहीं है। <laughs> आंसर क्या हो जाएगा? प्रोटोजोआ सही हो जाएगा, प्रोटोजोअन डिजीज हो जाएगा, ठीक है, बोम्बैक्स मोराई की। अब क्वेश्चन दो इसका answer, mummified pupa is due to, mummified pupa क्यों होते हैं? पेबराइन डिजीज के कारण, मस्करडाइन के कारण, दोनों या फिर none of these. Last lecture जिस दिन हम लेंगे अपना कौन सा एमसीक्यूज वाला, उस दिन हम सारे डिजीज के क्वेश्चन सेरीकल्चर के लाएँगे। मेरे कुछ बच्चे और भी हैं बहुत जो पेड क्लास वाले, वो भी कह रहे थे सर जी हमको ना कुछ डिजीज के क्वेश्चन करा दीजिए, हम यहीं पर उनको भी दे रहे हैं दोस्तों। फिर अब ये समझ लीजिए, खुद ही समझ लीजिए बाकी सब चीजों को। त्रिलेशन, प्रीति बहुत बढ़िया, रानी, पीयूष, प्रियंका, करण जी, हाँ बहुत अच्छे, सभी का जवाब आ गया है। बी आंसर दे रहे हैं, कह रहे सर मस्करडाइन लग रहा है दोस्त, अगर तुम्हें लग रहा है तो आंसर यही होगा, फिर क्या ही दिक्कत है। ममीफाइड प्यूपा क्या होता है सर? ममीफाइड नहीं कुछ समझ में आ रहा, मम्मी किसको बोलते हैं पता है तुम्हें? सबको बोलते हैं एक तरीके से, जो बहुत पुरानी होती है उसको मम्मी शायद ऐसे बोलते हैं। ऐसी क्या प्यूपा बिल्कुल क्या है, अपनी बिल्कुल मरी हुई अवस्था में दिख रहा होता है, इस, इस अवस्था को हम लोग क्या बोलते हैं, ममीफाइड प्यूपा बोलते हैं, और मस्करडाइन के कारण होता है, मस्करडाइन डिजीज है यही। लास्ट में तुम्हें इसके बारे में बढ़िया से बताएँगे, डिजीजेस का एक ही लेक्चर रखेंगे, ठीक है। We should avoid the use of dash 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 in the cultivation of silk worm. बताओ दोस्त, किसको हमें, किसका जो है, आ, हमें जो यूज है उसको अवॉइड करना चाहिए। अगर आपके पास में कॉमन सेंस है तो इसका आंसर दीजिए।
सर अरे नहीं अमित, आज हमने रिवीजन क्लास नहीं रखा। रिवीजन क्लास आपको देंगे हम आ, बुधवार और बुधवार और बृहस्पतिवार को, ठीक है। रीजन बिहाइंड दिस कि उस दिन हम नहीं रहेंगे और तो मैं सोच रहा हूं कि आपके लिए रिकॉर्ड करूंगा तो मैं रिवीजन एक रिकॉर्ड कर दूंगा आपके लिए, ताकि आप क्लास में आए तो दोस्त आपको निराशा ना हो। और मैं विश्वास दिलाता हूं आप सभी लोगों का, आप मेरे बहुत प्रिय छात्र हैं, मतलब यू आर माई फ्रेंड यार, एक तरीके से छात्र क्यों बोलना, ठीक है। तो मैं चाहता हूं दोस्तों कि आपके लिए जो भी चीजें रहेंगी, ठीक है, आने वाले जब तक IBPS AFO का एग्जाम है, this class will be oriented only on the focus of the IBPS AFO exam, उसी को फोकस करेंगे। और एक एक क्वेश्चन दोस्त, आपने क्वेश्चन का लेवल तो मेरा देख ही लिया है, अब हमें हम विश्वास दिलाते हैं, चाहे एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग हो, चाहे IBPS AFO के लिए आपकी फिशरीज हो, लैक कल्चर हो, सारे क्वेश्चंस आपको ऐसे ही देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। बहुत अच्छे, यस, प्रयास तो करते हैं, लेकिन बच्चा फिर हमारे लिए ना मेहनत डबल हो जाती है और हमारे पास क्वेश्चन बन चुके हैं, तो हमको बाइलिंगुअल करने में गूगल ट्रांसलेटर यूज करना पड़ेगा और वो बेहतर जो है आपको नहीं देता है, ठीक है, आउटपुट नहीं बढ़िया आता, इसलिए हम नहीं कर रहे हैं उसका, ठीक है। कर लेंगे दोस्त, कर लेंगे, बाइलिंगुअल भी लाएंगे, हमारे दिमाग में चल रहा है ये, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? C will be the right answer. जो बच्चों ने आंसर दिया है सी एकदम सही होगा। इसमें थोड़ा दिमाग लगाना था दोस्त, ये सी क्या है? बैसिलस थुरिंजिएंसिस, वही बीटी। अगर बीटी को यहां भी यूज कर लिया तो दोस्त हमारे जो कीट हैं तो दिक्कत में आ जाएंगे। दूसरा, बहुत सारे लोग सिल्क को इसीलिए नहीं पहनते क्योंकि दोस्त उसमें ना बहुत सारी हत्याएं हो जाती हैं। कोकून की हत्या करके क्या निकाला जाता है, मानते हैं कि जीव की हत्या के बाद अगर हमने उसको निकाला है तो इसको क्या है, नहीं पहनते हैं। लेकिन क्या है दोस्त, इसको ना बीटी से बहुत दूर रखना है। अगर बीटी यहां पर भी इंट्रोड्यूस हो जाती है तो दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया, आ जाइए। बिल्कुल हमें मालूम है बाल मुकुंद जी तुम्हारा जो है क्वेश्चन ये था। अगले प्रश्न पर आते हैं। Munga silk worm is specific to, मूंगा जो है दोस्त स्पेसिफिक कहां का है? राजस्थान, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर, असम। जल्दी से जवाब देंगे, कहां का है? हाँ करण, आशीष, सत्यप्रकाश, मधुरिमा, निहारिका, ऋषभ, बहुत अच्छे बच्चा, आयुषी, हंसा, नेहा, त्रिलोचन, पीयूष, गुड गुड गुड, आरजू, हाँ बहुत बढ़िया, अर्जुन, सभी का जवाब सही है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा असम। तो सोचना ही नहीं था, जैसे मूंगा का नाम आया ना, और मूंगा का नाम कहां से जोड़ना है? मूंगा को असम से जोड़ देना है, ठीक है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, बताओ, विच इज राइट. राइट आपको बताना है इसमें से कौन सा है। बस सिर्फ साइंटिफिक नेम पे हमने थोड़ा सा खेला किया है, अगर आपको खेला ये समझ आ गया तो IBPS AFO बस इसके पास ही रहेगा, इसके पास ही रहेगा, लेवल यही आएगा, गारंटी देते दोस्त, इससे ज्यादा कठिन कभी नहीं आ सकता। लैंग्वेज को कठिन करने का प्रयास करेंगे, लास्ट में आपसे इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछेंगे।
अरे वाह करण, तू तो डिलीट भी कर लेता है बाबू, हैं? <laughs> बी आंसर दे रहे हैं, कुछ बच्चे ए दे रहे हैं, कुछ डी भी दे रहे हैं। देखो बस यही, बस यहाँ पे आके कंफ्यूजन जो पैदा किया हमने, इसको आपको समझना था, यहाँ हैंडल करना था। वैभव जी बहुत अच्छे, पलक, भूमिका, रिंकू, हाँ, अंकिता, अभिषेक, प्रियंका, सोनाली, हाँ, मेघना, त्रिलोचन, गुड बच्चा। बहुत सारे बच्चों ने ट्राई किया, लेकिन यार बस तुम एक ही जगह पे आके क्या थोड़ा सा डाउन मार गए, थोड़ा सा और अगर तुम प्रयास कर लेते तो आंसर एकदम से सही होता। आंसर ए ही होगा। जब टसार लिखा था तो टसार को एंथेरा माइलिटा के साथ जोड़ रखा था यहां पर, और हमने यहां पर ओक को क्या है सही रखा था, एंथेरा हमारा एसएमएस था, मूंगा हमारा बहुत सही था, ठीक। ये दोस्त हमने राइट पूछा था तो एक सिर्फ ये राइट लग रहा था, ओक को तो ये बोलते ही नहीं, गलत हो रहा था, ये भी हमारा गलत हो रहा था, इरी इरी तो बिल्कुल गलत हो रहा था। दोस्त हमने राइट पूछ रखा था और बहुत सारे बच्चे रॉन्ग ढूंढ रहे थे, इसलिए आंसर इधर उधर दे रहे थे, है ना। देखे ना क्वेश्चन बनाया ना, अच्छा चलो कोई नहीं, ये आंसर सभी का सही है लगभग में, बहुत सारे बच्चों का। अब हम एक छोटी सी जानकारी आपके साथ और शेयर कर रहे हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पहले आपको हम बता देते हैं जो बच्चे जानते ना हो, क्योंकि बहुत सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो डील करते हैं सेरीकल्चर से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इट में कि आपका क्वेश्चन यहां से भी उठ जाए, तो हमने इसको आपका लिए बना के रख दिया है, एक बार पढ़ लीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ हम आपके लिए रखे हैं। Central sericulture research and training जो है बच्चा वो मैसूर में है, ठीक है, ये याद कर लेंगे। इसके बाद में याद कर लेंगे मैसूर के साथ साथ ये भी याद करेंगे दोस्त, ये एक हमारा और है, ये कौन सा, बरहापुर, बरहामपुर। तो दोस्त यहां पर भी है, दोनों जगह है, पूछा दोनों ऑप्शन में हो तो आपको लगाना पड़ेगा। National silk worm seed project है, ये बैंगलोर में चल रहा है। वहीं central silk technology research institute, technology कहां है, बैंगलोर में। और वहीं सिल्क वॉर्म सीड टेक्नोलॉजी अगर पूछा जाए तो दोस्त ये भी कहां है, बैंगलोर में है, ठीक है। और जो हमारी बायोटेक लेबोरेटरीज है कहां से, सिल्क वॉर्म से रिलेटेड, ये दोस्त कहां पर है, ये दोस्त हमारी 1993 में बनी थी। इसके बहुत सारे रीजनल सेंटर हैं, लेबोरेटरीज खोली गई थी सिल्क वॉर्म को बढ़िया से पालने और उनकी क्या ट्रेनिंग देने के लिए, ठीक है, गुड, इसको याद कर लेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आने से पहले आज हम तुम्हें देते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे। ये क्वेश्चन ऑफ द डे आपको आंसर करना है और ये क्वेश्चन दोस्त है हमारा apiculture से, क्योंकि हमने apiculture को पढ़ लिया है बहुत अच्छे से। अब ये क्वेश्चन हमने दिया है ताकि आपके नॉलेज को और इंप्रूव करा जा सके। तो दोस्त आपको जल्दी से एक बात करनी है, जो बच्चे देख रहे हैं आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको आज का लेक्चर कैसा लगा और दूसरा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, आज की मैंने मेहनत जो है कैसी रही है। मंडे को आपके सामने फिर से मिलेंगे सेरीकल्चर के बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ में। ये रहा आपका आज का क्वेश्चन, तो जल्दी से रोकिए, रोक के इसका आंसर देखिए और आंसर देना है आपको कमेंट बॉक्स में। ये मैंने फिर वही क्वेश्चन बनाया जिससे आप बेहतरीन तरीके से मल्टीपल जब तक ऑप्शन नहीं देखेंगे तब तक आप सही नहीं कर सकते। सबसे टफ क्वेश्चन माना जाता है, ये आपको घर के लिए दे रहे हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जल्दी से क्या है तैयार हो जाइए अगले दिन आंसर देने के लिए। आज मत दीजिएगा, आंसर कब देना है कमेंट बॉक्स में आपका इंतजार रहेगा। और हाँ, I will give you heart, जो बच्चे हमारे क्वेश्चंस देते रहेंगे, ठीक है, आंसर देते रहेंगे। मैंने आंसर लगाया भी नहीं है, ठीक है। एक बैच आपके सामने हम बता रहे हैं, जो बच्चे अभी भी चाहते हैं कि थ्योरी को बहुत अच्छे से पढ़ना। दोस्त ये अपना थ्योरी को आपका अगर मैं बात करूं ना तो मैं सारी चीजें पढ़ाया हूं, जो मेरे पेड क्लास के बच्चे हैं वो जानते हैं, मैंने ये सारी चीजें सिल सेरीकल्चर में पढ़ाई हुई हैं। तो दोस्त एक चीज बताते हैं आपको, जब भी आपको मन लगे ना कि दोस्त हमें बहुत अच्छा पढ़ना है, तो कभी मेरे पास चले आइएगा, मैं गारंटी देता हूं आपको बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो दोस्त ये रहा आपका अड्डा 24/7 का मोबाइल एप्लीकेशन, इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। करने के बाद यहां पर ऑल कोर्सेज को सिलेक्ट करिए, गवर्नमेंट जॉब एग्जाम को और एग्रीकल्चर को। सबसे पहले यहां पर all courses, government job exam और एग्रीकल्चर को सिलेक्ट कर लीजिए। IBPS AFO में आइए, ये रहा आपके पास में बैच जिसमें टेस्ट सीरीज, ई बुक दोनों है, ठीक है। ये आपका एक आईबीपीएस का बैच है, ठीक है। इसके अलावा हम आपको बता दें बच्चा, ये मेंस का भी एक अकेला बैच भी है, ये मत सोचिएगा सिर्फ योद्धा का आपका यही बैच है, ये प्री और मेंस दोनों का है। ये रहा आपका मात्र मेंस का बैच, नीचे आल पे जाइएगा यहां पर, और ये आपके लिए IBPS AFO सक्सेस मंत्रा है, जिसमें कूपन कोड फ्री लगा के आपको आना है, ठीक है, जिसमें आपको रोज मिलेंगे हम लोग, जिसमें क्या करेंगे दोस्त, रोज नहीं, ठीक है, इसमें जो प्राइस दिख रहा है, इसमें जब आप लगाओगे ना कूपन कोड फ्री तो ये एनरोल हो जाएगा। योद्धा जो है ये मात्र मेंस का बैच है, टेस्ट सीरीज, ई बुक और इसके साथ में डेली आपको लाइव पीडीएफ सब कुछ मिलेगी। बाय नाउ पे जाना, यहाँ एक कूपन कोड लगाना है वाई सात सौ तिरासी ए, जिस दिन लगा दिया दोस्त लाइव झींगा लाला समझना, क्योंकि दोस्त यहाँ पर हम आपको बहुत सारी ट्रेनिंग देने वाले हैं, काहे की आईबीपीएस की, ठीक है। लाइव क्लासेस आपको देखने को मिलेंगी। आपको जो कोड लगाना है वो है वाई सात सौ तिरासी ए, Y seven eight three A, ठीक है। जो भी क्लासेस रहेंगी वो कैसी रहेंगी, बाईलिंगुअल रहेंगी। तो दोस्त आप पहले तो इससे निश्चिंत हो जाइए, जैसे हम यहां बोलते हैं क्लासेस में भी आपसे बात होगी, लाइव क्लासेस मिलेंगी पूरी प्री की। इसके अलावा इसके अलावा दोस्त यहां पर पीडीएफ भी आपको मिलेगी जो आपकी प्रिंटेबल फॉर्म में होगी। कैसी होगी? प्रिंटेबल फॉर्म में होगी, आप इसे प्रिंट भी करवा सकते हैं। आपको वहां पर डाउट सेशन भी मिलेगा, अगर कोई बच्चे का डाउट है तो डाउट भी आप दे सकते हैं। और हाँ, आप लाइव टॉक भी कर सकते हैं हमारे साथ में, वहां जुड़ के लाइव टॉक भी कर सकते हैं, आप हमसे बातें भी कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं, कोई बात आपका डाउट में है, ठीक है। ये सारे फीचर्स मिलने वाले हैं। साथ साथ में आपको ई बुक भी मिलेगी, आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, पूरे टेस्ट मिलेंगे आपको टॉपिक वाइज के साथ साथ में पूरे के पूरे, ठीक है। ई बुक में आपको एस एग्रीकल्चर 1 और 2 दोनों मिलेगी, जो आप डाउनलोड करके आराम से उसे पढ़ पाएंगे, ठीक है, ऑनलाइन। तो, तो आपकी ये जो चीजें हैं आपको मिलने वाली हैं। कोड आपको याद हो गया होगा, यहां पर जाना है, बाय नाउ करना है, वाई सात सौ तिरासी ए लगाना है। और आपके क्या है, इसमें कॉइन्स को और यूज करिएगा दोस्त, जब भी आप परचेस करें तो यहां पर जब कॉइन्स, यूज कॉइन्स का एक ऑप्शन आएगा, यूज कॉइन्स, और यहां पर ऐसे टिक कर दीजिएगा, ठीक है, तो आपका ये चला जाएगा, ठीक है। कॉइन्स को जरूर यूज, यूज करिएगा, क्योंकि यहां पर आपको क्या मिल जाता है, डिस्काउंट मिल जाता है आपका और ज्यादा। ये आपको बैच नियर अबाउट हम कहें तो ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के समथिंग के आपको पड़ जाएगा, ठीक है। हाँ, अगर आप प्री और मेंस दोनों को लेना चाहते हैं तो अलग है। अच्छा, इसके अलावा आपका IFFCO का बैच, ये हमने आपको IFFCO बताया हुआ भी है कि हमने IFFCO पहले भी दे चुके हैं हम, और प्री मेन सब कुछ है हमारा, सब क्वालिफाइड था, हम ये जॉब नहीं करते हैं, लेकिन दोस्त हम आपको बता जरूर सकते हैं कि पूरा गाइड कैसे करना है। बाय नाउ पे जाइए, वाई सात सौ तिरासी एक कोड लगाइए, इनरोल कर लीजिए। अट्ठारह सौ उनतालीस दिख रहा है दोस्त, यहाँ पर आपको फिर वही सारी चीजें मिलेंगी, एस एग्रीकल्चर मिलेगी, ठीक है, टेस्ट मिलेंगे, लाइव क्लासेस, सब कुछ मिलेगा। तो जो बच्चे इसका देखना चाहते हैं, डाउट सेशन, पीडीएफ, सब कुछ मिलेगा यहाँ पर आपको। इसके अलावा जो आपको इंग्लिश है, रीजनिंग है, ये भी क्लासेस आपको मिलेंगी, ठीक है, रिकॉर्डेड फॉर्म में रहेंगी। इंग्लिश है, रीजनिंग है, मैथ्स है, ठीक है, और इसके अलावा आपका जो कम्युनिकेशन है, वो सारी क्लासेस आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगी। तो जाना, बाय नाउ करना, वाई सात सौ तिरासी ए कोड लगाना और इनरोल कर लेना। आपका कोई भी परेशानी होगी तो हम आपसे मिलते रहेंगे, हम आपके लिए इसीलिए बने हुए हैं, ठीक है, ठीक है। आ, सर हमको ओनली आपसे ही पढ़ना है, ठीक है। अगर आप मुझसे ही पढ़ना चाहते हैं दोस्त तो आपको हम बता देते हैं, अभी तो मेरा कोई बैच लाइव नहीं आया है, लेकिन जितनी चीजें हमने पढ़ाई है ना, इसके पचासी लेक्चर आपको मिलेंगे, पचासी, ठीक है। <laughs> मैं कहूं तो apiculture के आपके सात लेक्चर हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपकी हैं, इस समय फिशरीज उसमें हो गई है, डाउट सेशन मात्र दो तीन बचे हुए हैं अभी, ठीक है। तो कैसे लेना है, यहां पर आए और ये रहा मात्र फाउंडेशन बैच, ठीक है, एग्रीकल्चर फाउंडेशन, ठीक है। यहां पर आप जाइए और यहां पर आल पे आइए। आल पे आने के बाद बच्चा ये रहा आपका मंथन 2.0, ठीक है। इस पे मेरी जो क्लासेस बची हुई हैं यहां पर आपको मिलेंगी। नियर अबाउट हमारी सारी चीजें हो गई, कुछ चीजें बची हैं, जैसे शायद फिजियोलॉजी है, इंजीनियरिंग है, और वो चीजें बची हुई हैं, और apiculture, sericulture, lac culture, fisheries है, मशरूम है, ये सब हो गया यहाँ पर। यहाँ पर बाय नाउ पे जाना, वाई सात सौ तिरासी एक कोड लगाना और दोस्त इस पे क्या इनरोल कर लेना, सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा। अब ये ऑफ हो जाएगा, नियर अबाउट ये सेवन हंड्रेड के करीब पड़ेगा। तो जो बच्चे चाहते हैं इसमें, ठीक है, यस, तो आप इसमें आप इनरोल कर सकते हैं। ये बैच इंडिविजुअल मेरा ही है। मंथन का एक नया बैच अभी जल्दी से फिर लाने वाले हैं, उसमें क्या रहेगा, टारगेट बैच रहेगा दोस्त, फिर आराम से टारगेट में क्या पूरी चीजों को कवर करेंगे बेहतरीन तरीके से। जल्दी मिलते हैं आपसे, bye bye, take care, love you all. अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा। बस एक ही चीज है कि दोस्त अपनी पढ़ाई को ना इस तरीके से करते रहिए कि जल्दी से जल्दी नौकरी मिल जाए, ठीक है। ऋषभ जी लिख रहे हैं सर फिजियोलॉजी जल्दी स्टार्ट करिए प्लीज, मंडे से स्टार्ट कर दीजिए मंथन बैच में। मंडे से नहीं, हम ट्यूसडे से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, मंडे से नहीं ट्यूसडे से स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि जल्दी से ही हमें भी बहुत जल्दी है आपसे मिलने की। जो बच्चे हमारे पेड क्लास में आ चुके हैं लेकिन हमारी भी बात नहीं हो पाई है, ठीक है। आ, सर स्टोक और शिफ्ट वैल्यू में एक बार बता दीजिए। स्टोक का मतलब होता है टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर तक जाना, इसको स्टोक नाम देते हैं, ठीक है। ऐसे ऐसे ये हमारा हो गया, ये क्या हो गया? स्ट्रोक। लेकिन ये हमारी लेंथ थी, और जब हम लोग स्वेप्ट वॉल्यूम में आओगे that is the volume. Top dead centre से ही बॉटम डेड सेंटर सिलेंडर के अंदर जितना जगह चली थी वो हमारा वॉल्यूम जो कवर किया था। जैसे ये हमारा यहाँ से यहाँ तक लंबाई हो गई, ये तो हमारी क्या हो गई दोस्त, ये हो गई हमारी जिसको हमने नाम देंगे स्ट्रोक, ठीक है। टॉप डेड सेंटर ये हो गया हमारा, बॉटम डेड सेंटर ये हो गया, यहाँ तक ये हमारा हो गया। अच्छा वैसे ही दोस्त हमारी जो वॉल्यूम होगा अंदर इसके, जो ये अंदर भरा हुआ था, ये स्वेप्ट वॉल्यूम होगा यहाँ से यहाँ तक, टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर तक ही है, लेकिन अंदर की बात है वो, वो वॉल्यूम है और ये लंबाई है, ये अंतर होता है, ठीक है। चलिए Radhe Radhe, thank you to all, love you all, अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ते रहिएगा बढ़िया से, फिर मिलते हैं आपसे कल, कल का मतलब परसों। Bye bye, take care, love you all, अपना ख्याल रखिए।